फ्रेंड्स, garden मंत्रा में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे chrysanthemum के ऊपर, जिसको हिंदी में हम लोग गुलदाउदी भी बोलते हैं। इसके बहुत छोटे छोटे फूल होते हैं और ये बहुत ज़्यादा काउंट में आते हैं। तो ये मेरा plant है, ये लास्ट ईयर का plant है। इसको मैं एक्चुअली ये plant भी नहीं था, इसको मैं इतना सा एक कटिंग था जो मैं फ्लोरिस्ट के पास से लेके आया था। उसको फूल था जो मैंने स्पेंड होने के बाद निकाल दिया और इसको जो गमले में लगा दिया था। आज देखिए एक साल के बाद इस कितना बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और मैंने इसके बहुत सारे seedlings भी निकाल के अलग से plants बनाए जो मैंने जो मैं आपको दिखाऊंगा बाद में। तो पहले इसके ऊपर बात करते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि आप इसको अभी ये विंटर का बेस्ट फ्लावर है, आप इसको अभी लगा सकते हैं। वैसे तो अगस्त के फर्स्ट वीक में ही लगाना बेस्ट होता है क्योंकि फिर बारिश में ज़्यादा बढ़ेगा और फिर नवंबर से इसका फ्लोरिंग सीज़न स्टार्ट होगा। आ, लेकिन अभी भी टाइम है, अभी सितंबर का फर्स्ट ही वीक चल रहा है, तो आप इसमें भी लगा सकते हैं। तो कुछ नहीं, आप अगर आपके पास नर्सरी से आप डायरेक्ट सीडलिंग भी लेके आए या छोटा सा plant भी लेके आए और लगा दिया तो भी चलेगा, या फिर इतना सा कटिंग अगर आपको कहीं से मिला, मैं आपको दिखाता हूँ, ये इतना सा कटिंग भी आपको कहीं से मिला तो आप इसको कट करके इसकी पत्तियाँ हटा के आप इसका इसको गमले में लगा के इसका एक plant बना सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं मेरे इसमें कितने सारे बर्ड्स आ गए। तो इसके ऊपर बात करते हैं। फर्स्ट soil के बारे में बात करेंगे। तो इसकी soil जो है वो वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल वेल ड्रेन्ड है मेरी soil. इसमें मैंने थोड़ा मल्चिंग भी मिला दिया था लास्ट टाइम। तो वेल ड्रेन्ड soil होनी चाहिए। आप इसकी इस, इस, इस plant को इतने सारे फूल आते हैं तो इसका खाद रिक्वायरमेंट भी बहुत ज़्यादा है। तो आप आ, तीन हिस्सों में इसकी soil मिक्स बना सकते हैं। फर्स्ट इसमें होगा कोकोपीट, फिर आपके गमले की मिट्टी या फिर आपके garden की मिट्टी, और इसमें एक पोर्शन होगा आपके कंपोस्ट का, या आप गोबर की खाद जो होते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसका मैंने ऐसा एक soil मिक्स बना के इसमें लगा दिया था। अभी इसको इतने ज़्यादा आ रहे हैं। फिर महीने में एक बार मैं इसको प्याज का पानी भी डालता हूँ। हर हफ्ते भी आप प्याज का पानी डाल सकते हैं, और महीने में एक बार जो सरसों खली होती है उसका पानी मैं इसको डालता हूँ। तो आप देख सक आप देख सकते हैं इसको कितने ज़्यादा बर्ड्स आए हैं। तो ये आप ज़रूर लगाइए, इसके बहुत अच्छे फूल आते हैं और ये विंटर का बेस्ट plant है। अगर आप देखोगे तो इस plant में ऑलमोस्ट 200 से ज़्यादा बर्ड्स होंगी और और बढ़ेंगे इस ये। लेकिन इसका प्रॉब्लम क्या होता है, ये जितना ज़्यादा ऊंचा बढ़ता है उतना ज़्यादा गिरने लगता है। तो देख सकते हैं मैंने इसको आ, ये सपोर्ट दिया है यहाँ पे और यहाँ पे ऐसे मैंने इसको टांग दिया है। इसकी वजह से ये गिर नहीं रहा है। इसको आ, पानी की बात करते हैं। अभी तो बारिश का ही सीज़न है तो पानी इसको बारिश का ही पानी सही है। अगर आ, वैसे इसको अच्छे से पानी दे गर्मियों में रोज़ पानी देना पड़ेगा। विंटर्स में आप इसको दो दिन छोड़ के अगर गमले की मिट्टी आ, कितनी गीली है इस हिसाब से आप इसको पानी दे सकते हैं। इसके बाद इसकी सनलाइट की बात कर रहे हैं तो जैसे कोई भी plant हो, कोई भी फूलों का plant हो, जिसको ज़्यादा फूल आते हैं या आपको चाहिए कि उसकी ज़्यादा फूल आए तो उसको छः से आठ घंटे धूप मिलनी बहुत ज़रूरी है। तो इसको भी छः घंटा, आठ घंटा डिपेंड्स आप कौन से लोकेशन पे रहते हो। जैसे अभी आप वेस्टर्न साइड ऑफ़ इंडिया में रहते हो, जहाँ पे थोड़ी ठंड होती है, जैसे पुणे, मुंबई ऐसे एरियाज़ है, वहाँ पे इसको छः आठ घंटे चलेगा। अगर आप राजस्थान एरिया में रहते हो या फिर साउथ इंडिया एरियाज़ में रहते हो तो उसको फोर टू फाइव आवर्स की धूप भी चलेगी। तो इस हिसाब से आप उसको plant कीजिए। आपको इंडिकेशन मिल जाएँगे अगर बर्निंग है तो अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं तो कभी कभी बर्न, ये पुराना वाला एक पत्ता है, इसको देख सकते हैं, बर्निंग हो गया है। तो अगर आपको दिखेगी ऐसा कुछ बर्न हो रहा है तो फिर आप उसको अपने हिसाब से फिर धूप में शिफ्ट कर सकते हैं। इसका और एक प्रॉब्लम होता है, प्रॉब्लम है मतलब इसकी केयर जो करनी पड़ती है, इसमें है कि इसको बहुत जल्दी कीट, कीड़े लग जाते हैं। तो अगर आप देखोगे मेरे यहाँ पे भी थोड़े से लग गए हैं, अभी मैं इसको ट्रीट करूँगा। तो मैं आपको वो भी मेथड बताता हूँ कि इसको कैसे आ, ये अभी नया नया ही है तो अगर मैं इसको अभी ठीक कर दूँ तो इसको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। तो मैंने इसके लिए ख़ास एक सॉल्यूशन बनाया है जो ऑर्गेनिक सॉल्यूशन है। इसमें मैंने नीम के पत्तों को मिक्सर में से निकाल के उसका थोड़ा जूस या आप, अगर आपके पास नीम ऑयल है तो नीम ऑयल इसमें मिक्स कीजिए। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची भी डाला है और थोड़ा सा नींबू नींबू का रस इसमें डाला है। थोड़ा सा इप्सम भी मैं इसमें कभी कभी मिला देता हूँ। तो ये मैं सिर्फ इसमें ऐसे स्प्रे करूँगा। तो ये अभी मुझे ये दो तीन दिन लगातार करना पड़ेगा, तो इससे ये पूरे की जो कीड़े हैं वो निकल जाएँगे। तो ये क्या है, इसमें फूल ज़्यादा आते हैं तो इसको कीड़ों का भी खतरा ज़्यादा होता है, तो उसको थोड़ा ट्रीट करना पड़ता है।
तो आप इसको अगर आपके आपके गुलदाउदी के plant में, chrysanthemum के plant में अगर कीड़े पड़े हैं तो तीन चार दिन लगातार आप उस पर ऐसे नीम ऑयल का छिड़काव कर सकते हैं तो उससे वो ठीक हो जाएगा। और इसको धूप में रखिए, अच्छे से पानी दीजिए और इसको बहुत ज़्यादा फूल आएँगे। मैंने, मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। मैं इसका इतना सा सीडलिंग लेके मैंने एक plant बनाया था, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। ये वो सीडलिंग से निकाल के मैंने ये लगाया था और ये ज़मीन में लगाया था। मैं एक गमले में लगा रहा हूँ और एक ज़मीन में लगा रहा हूँ, देखना चाहता हूँ कि कैसे बढ़ेंगे दोनों। तो इसको भी अभी बर्ड्स आना स्टार्ट हो गया। अभी ये फिर भी थोड़ा नया plant है, इसलिए इसको थोड़ा कम आ रहा है। लेकिन एक्चुअली chrysanthemum में अगर आप कटिंग से कोई plant लगाते हो तो उससे ज़्यादा फूल आते हैं, जो पुराना plant होता है इससे। और अगर आपको इसका कटिंग लगाना है तो आपको सिंपली इतना ही करना पड़ेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, बस इसका इतना सा कटिंग लीजिए, इतना सा, ठीक है। और इसके ये सारे पत्ते हटा दीजिए, ठीक है। और इसको बस कहीं भी आपके जैसे गमला है आपका कोई, तो इसमें बस ऐसे इसको अंदर लगा दीजिए, बस हो गया, कुछ नहीं करना है। रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत नहीं है इसको अलग से कुछ करने की। आपके जो रेगुलर plant होता है, रेगुलर जो गमले होते हैं, उसके अंदर भी आप इसको लगा दे तो ये हो जाएगा। बहुत अच्छा plant है, बहुत ज़्यादा फूल आते हैं, ज़रूर लगाइए इस विंटर में। और आपके कमेंट कीजिए कि आपके आपके पास कौन से कलर की गुलदाउदी है। मेरे पास सफ़ेद वाले हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.